जोतिस शास्तर के मुताबिक मानिता है कि सभी ग्रह समय समय पर राजयोग का निर्माण करते रहते हैं, जिसका असर मानो जीवन और प्रित्वी पर देखने को मिलता है। इसी कड़ी में आपको बता दे कि दिसंबर के अंत में और नए साल से पहले 500 साल बाद एक साथ कई ग्रहों के चाल बदलने से राजयोग का निर्माण होने अमाला है। इसके अलावा शुक्रे से मालव्य तो मंगल से रूचक राजयोग का निर्माण होने जा रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे मेश राशी की। तो बता दे कि चार राजयोगों के बनने से मेश राशी के जातकों को फाइदा मिलने वाला है। मेश राशी वालों को धन दवलत में बढ़ोतरी होने वाली है। सूरे देव के आशिरवास से आत्म विश्वास में भी व्रदी हो सकती है। करियर में सफलता मिलेगी और साथी धन और समान भी मिलने वाला है। इस समय मेश राशी के लोगों की मनुकामनाय पूरी हो सकती है। परिक्षा की तयारी करने विद्यारतियों को भी सफलता मिलेगी। साथी हम बात करेंगे सिंग राशी की। सिंग राशी के जातकों के लिए चार राशीयों का बनना बहुती लापकारी साबित होने वाला है। इस समय सिंग राशी वालों के मान समान में व्रदी होगी और कारे शेत्र में तरक्की मिलेगी। और आने वाले नए साल यानी 2024 में प्रमोशन भी मिल सकता है। वक्त आपके अनुकूल है इसलिए आपको नई नोकरी के आसर भी मिल सकते हैं और अब हम बात करेंगे तुला राशिकी 500 साल बाद एक साथ चार राजियों के बनने से तुला राशिकी के जातकों को अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं इस समय में आपको कार्यस्तल में मन चाहे परिनाम मिलेंगे और प्रोफिशनल लाइफ में तरक्की मिलेगी साथ ही धन कमाने के नए मौके भी मिल सकते हैं